नमस्कार दोस्तों, आतंक वादियों ने पंडितों को कस्मीर से क्यों भगा दिया और क्यों इस सच को सरकार ने 30 सालों तक जंता से छुपा कर रखा अचा पहला पहला जिस आदमी को पहले पहले आपने जान से मारा, वो कौन था? सतीश, सतीश कौन? सतीश कुमर्द, टिकूँ, कौन था ये? पंडित लगता दा कस्मीर फाइस मूबी आपको क्यों देखनी चाहिए और क्यों नहीं? आप सोच रहे होंगे ये बताने वाला मैं कौन होता हूँ? लेकिन अगर आप इस वीडियो को लाश तक देखते हैं तो आपको जुरूर पता चल जाएगा कि दा कस्मीर फाइस आपको क्यों देखन कर दिया गया सड़कों पर नारे लग रहे थे कस्मीर में अगर रहना है अल्ला होकबर कहना है 19 जन्वरी 1990 की सर्द सुवे थी कस्मीर की मस्जिदों से उस रोज अजान के साथ साथ कुछ और भी नारे गूज रहे थे यहां क्या चलेगा निजाम मुस्तफा कस्मीर में अग निजान तक मिटा दिया गया उस रात घाटी से पंडितों का पहला जथा निकला मार्च और पेल के दर्मियान हजारों परिवार खाटी से भाग कर भारत के अन इलाकों में सरण लेने को मजबूर हुए अगले कुछ महीनों में खाली पड़े घरों को जला कर राक कर दिया जो घर मुस्लिम अवादी के पास थे उन्हें बड़ी साबधानी से बरबाद किया गया कस्मीरी पंडित संघर समित के नुसार जनवरी 1990 में घाटी के वीतर 75,343 परिवार थे 1990 और 1992 के बीच 70,000 से ज्यादा परिवारों ने घाटी को छूड़ दिया आतंकियों ने 1990 से 2011 के रीच 400 कस्मीरी पंडितों की गोली मार कर हत्या कर दी पिछले 30 सालों के दोरान घाटी में वा मुश्किल 600 हिंदू परिवार बचे हैं अगर आकड़ों से कस्मीरी पंडितों का दर्द बया हो तो सुनिए 2020 सताबदी के सुरुआत में लगबग 10 लाग कस्मीरी पंडित थे आज की तारीक में 9000 से जादा नहीं है 1941 में कस्मीरी हिंदू का आवादी में हिस्सा 15% था 1991 तक उनकी हिस्सेजारी सिर्फ 0.2% तरहे गई जब किसी समदाए की आवादी 10 लाग से घटकर 10 लाग से भी कम रह जाए तो इसके लिए एक हिसब दाता है नरसंगार आज भी गाटी में कस्मीरी पंडित सुरुच्छिन नहीं है पिछले 30 सालों में कस्मीरी पंडितों को बापस घाटी में बसने की कई कोस्ते हुँ मगर नतीजा जीरो रहा 1992 के बाद हालात और खराब होते गए हिंदूों को इस बात का भी एहसास हो गया कि अब घाटी पहले जैसी नहीं दही पाच एकस 2019 को जब भारा सरकार ने जम्मूर कस्मीर से धारा 370 को खत्र किया तो कस्मीरी पंडित बहुत खुष थे मगर न की बापसी का अर्मान अब भी अर्मान ही था कस्मीरी हिंदू ना 1990 में घाटी के भीतर सुरुच्छित थे ना आज है हद तो तक हो जाती है जब हमारा पड़ो से ही आतंकवादियों का साथ देने लगे स्कूलों में सच की जगह जूट पढ़ाया जाने लगे आपकी आवाज को दबा दिया जाए मीडिया भी सच को दबाने लगे दग कस्मीर फाइल्स कोई फिल्म नहीं है कस्मीर फाइल्स एक बहुत अच्चाई है जिसे हर एक सक्स को जानना चाहिए जहां कई टाक्सों ने फिल्म का प्रमोशन करने के लिए मना कर दिया वहाँ खुद पीए मोदी ने इस फिल्म को प्रमोट किया इस फिल्म को देखने के बाद कुछ लोगों के आँखों में आसू आ गए कई स्टेट्स में कस्मीर फाइल्स को टेक्स प्री कर दिया गया है इस फिल्म को इतनी पापलर्टी मिल रही है कि IMDV पर इसकी रेटिंग 10 आउट आप दा 10 है अगर आपके मन में फिल्म को देखने की केरिस्टी जाग रही है तो कमेंट बाक्स में यह से जरूर लिखें और आपका इस फिल्म के बारे में क्या अपीनियन है हमें कमेंट करके जरूर बताएं वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को आण करने जिससे आगे आने वाली बैल वीडियो आपके नलस को इंप्रोब कर सकें और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ सेर भी करें इसने उन्हें भी बता चले कि या आप कितने amazing वीडियोस देखते हो। आप मुझे इन social media platform पर follow भी का सकते हैं लिंक description में है आपको ये interesting वीडियोस भी check out करने चाहिए।